मिलके बिचहरना दस्तूर है जिंदगी का, एक यही किस्सा मशुहूर है जिंदगी का, बीते हुए पल कभी लोट कर नहीं आतें, यही सबसे बड़ा कसूर है जिंदगी का, घरी की टिक-टिक को मामूली ना समझें, बस यू समझ लीजिए, जिन्दगी के पेर पर कुलहारी के वार हैं जिंदगी बदलने के लिए लरना पड़ता है और आसान करने के लिए समझना पड़ता है जिंदगी में मुश्किलों का आना part of life है और उन संकेत है कि आप जिंदा है समस्य एक संकेत है कि आप मजबूथ है और प्रार्थना एक संकेत है कि आप अकेले नहीं है अपका खुस रहना ही आपके दुस्मनों के लिए सबसे बड़ी सजा है रेत में गिरी हुई चीनी चीटी तो उठा सकती है पर हाथ ही नहीं इसलिए छोटे आदमी को छोटा ना समझें कभी कभी छोटा आदमी भी बड़ा काम कर जाता है विकल्प बहुत मिलेंगे मार्ग भटकाने के लिए संकल्प एक ही रखना मंजिल तक जाने के लिए ना गद बरा ना पद बरा मुसीबत में जो साथ खरा वो सब से बरा भगवान से कुछ भी मांगना हो तो सदवुद्धी मांगिये बाकी सब अपने आप मिल जाएगा कभी हार ना मानने की आदत एक दिन जीतने की आदत बन जाती है मन में उतरना और मन से उतरना सिर्फ वहवार पर ही निर्भर करता है अगर आपको कोई समझ नहीं बाता तो निरास नहों क्योंकि हमेशा कठिन चीजें बाद में ही समझ में आती है असंभव को भी संभव सिर्फ आपकी सोच बनाती है असफन लोगों के पास बैठा कीजिए क्योंकि उनके पास अहंकार नहीं अनुभव होता है मनुस्य बगैर मुहुर्द के जन लेता है और बगैर मुहुर्द के ही उसकी मिर्तियु हो जाती है लेकिन सारी उम्र वो शुभ मुहुर्द के पीछे भागता रहता है वक्त का खास होना जरूरी नहीं है खास के लिए वक्त होना जरूरी है अईसे ही सांदार वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबा दें आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताईए और हमारे चैनल से सम्मंदित कोई भी सुझाओ या कोई भी शिकायत हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं जल्द मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार